हेलो दोस्तो हिंदी लुकप में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज हम जानेंगे कि खून में यदि एसीडिटी भढ़ जाए तेजाब भढ़ जाए तो ऐसा होने के पीछे कारण क्या होते हैं और यदि खून में एसीडिटी या एसीड भढ़ जाए तो उसके लक्षन क्य होते हैं दोस्तों यदि आपके खून में एसीड भढ़ जाए तेजा भढ़ जाए यानि खून की अमलियत भढ़ जाए तो ऐसा होने को मेडिकल भर्षा में एसीडोसिस नाम से जाना जाता है उसको हमारे शरीर के अंदर खून की पीएच जो होती है वो करीब 7.4 के आसपास ह होती है दोस्तों पीएच लेवल ऐसे दो उर बेस यानि अमल और शार का लेवल जांचने का एक पैमाना होता है यदी पीएच लेवल जादा है थो इसका मतलब होगा आपका खून अधिक शारिये है और यदी पीएच लेवल 7.4 से कम है तो इसका अर्थ होगा कि आपके किडिनी और लंग्स यानि फेंफडे किसी कमी के कारण आपके बलड का पीएच लेवल सामाने नहीं रख पाते और ऐसा होने से आपका खून अमलिय हो जाता है, एसिडिक हो जाता है बलड की एसिडिटी यानि अमलियता भड़ाने के पीछे कही कारण हो सकते हैं यदि आपका खून अधिक अमलिय हो गया है तो इसके बहुत बुरे साइड इफेंट सामने आ सकते हैं खून में तेजाब की मात्रा अधिक होने का सबसे पहला साइड इफेंट होता है आपकी स्किन बहुत ही रूखी सूखी और बेजान सी रहने लगती है इसके इलावा आपके बालों का जड़ना बहुत अधिक भड़ जाता है शरीर में अधिक होने से आपके दांत और हडियां कमजोर हो जाते हैं और आसानी से तूटने या घिसने लगते हैं खून में अधिक होने से आपको पेट समबंदी कई समस्यां आती हैं इसे गेस्टेराइटिस, एसिड रिफलक्स यानी हर्ट बर्ण की समस्यां होना बार बार अपचन बदहजमी की शिकायत होना पेट में भारी पन गैस बनना भोजन का ठीक तरह से पचना पाना फ्लड की अमलियता यदि अधिक होती है तो इसके कारण आपको मांसिक तनाव डिप्रेशन की समस्या बहुत अधिक रहने लगती है बिना बात के सरदर्द रहना हाथ पाउं या शरीद में इंठन या बार बार नस चड़ने की शिकायत भी अधिक होने लगती है खुन की एसिडिटी बढ़ने के कारण आपका इम्यून सिस्टम यानि रोख परती रोधक तन्त्र बुरी तरह परभावित हो जाता है जिसके कारण आप बार बार बिमार पढ़ने लगते हैं खुन में एसिडिटी बढ़ने से आपको बार बार कमजोरी या थकावट की समस्या रहती है और आपको यह पता नहीं चल सकता कि आपकी थकावट और कमजोरी के पिछे का कारण क्या है आपको बार बार सांस चड़ने की समस्या रहती है नींद ना आना सर में दर्द होना भी खुन में एसिडिटी अधिक होने के लक्षन हो सकते हैं इसके इलावा भूख ना लगना और हेल्थ में गिरावट होते रहना भी बलड में एसिड की मतरा अधिक होने के कारण होते हैं एसिड की मतरा बलड में अधिक होने से आपके दिल की गती या दिल की धड़कन भढ़ जाती है तो दोस्तो ये वो नुकसान होते हैं जो खून में एसिड की मातरा अधिक होने के कारण आपको हो सकते हैं तो दोस्तो खून में एसिड की मातरा को कम करने के लिए उपाई के बारे में हम थोड़ी सी जानकारी आपको दे देते हैं खून में या शरीर में एसिडिटी को या एसिड के लेवल को कंट्रोल करने का सबसे अच्छा तरीका होता है एक गलास पानी के अंदर आधा चमच खाने का मिल्ठा सोडा घोल कर पी लीजिए ऐसा दिन में एक बार दो तिन दिन के लिए यदि आप करते हैं तो आपके खून का एसिड जो है वो उदासिन हो जाएगा और आपकी पी एच जो है वो नॉर्मल हो जाएगी यदि आपको हाई बलड प्रेशर या शरीर से जोड़ी कोई दूसरी समस्या है तो डॉक्टर से पूछ कर ही खाने के मिठे सोड़े का इस्तेमाल आपको करना है रोजाना आदा घंटा एकसरसाइज करने से भी बलड का पी एच नॉर्मल होने में मदद मिलती है आपको ऐसे फ्रूट्स का सेवन करना चाहिए जिन में शारियता अधिक हो यानि की जो फ्रूट एलकेलाइन हो जो आपके बलड में ऐसीडिटी को कम करने में मदद कर सकें ऐसे फ्रूट्स के सबसे अच्छे उधारन है खर बूजा खाना ककड़ी खाना खीरे के रसका या खीरे का सेवन करना सबसे जरूरी होता है उन चीजों से परहेच करना जिनके करन बलड में ऐसीड भड़ने की समसे आ सकती है जैसे स्मोकिंग करना शराब का सेवन करना मेरिच मसाले या तेली पदार्थों का सेवन अधिक करना इसके इलावा फास्ट फूड खाना या अधिक फेट वाली चीजों का सेवन करना इसके इलावा ऐसी चीजों से भी परहेच करना चाहिए जो की शरीर में ऐसी डिटी भड़ाने का काम करती है जैसे की वो फ्रूट या सबजियां जिनमें हम लिपाया जाता है तो ऐसी चीजों से आपको परहेच करना चाहिए इसके इलावा बहतर होगा कि जो लक्षन हमने बताए हैं यदि आपको महसूस होते हैं तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाएं वो आपके बलड की जाच करेगा और उसी हिसाब से आपको दवा देगा तो दोस्तों ये थी एसी डोसिस के बारे में जानकारी यानि खून में एसीडिटी भढ़ने के क्या कारण और लक्षन हो सकते हैं आज के लिए इतना ही इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपना ख्यार रखें धन्यावाद